नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। नए भारत में आप सबका मन की बातों के साथ स्वागत है। और देखिए सबसे बड़ी तस्वीर, यौन शोषण के आरोपी बृजभूषण शरण सिंह दल बल के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मन की बात सुन रहे हैं, मुस्कुराते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। और देश का मान बढ़ाने वाली महिला पहलवान जंतर मंतर पर दिन रात न्याय के लिए एक कर रही हैं। और इसी के साथ साथ प्रधानमंत्री के साथ बिल्कुल करीब के फ्रेम में चमकने वाला यह दिवालिया ठग संजय शेरपुरिया गिरफ्तार होता है और तमाम फोटो हम सबके सामने आती हैं कि कितना करीबी हैं प्रधानमंत्री जी से और उनकी पूरी टीम के साथ। और इससे पहले गुजराती ठग फ्रॉड किरण पटेल की जो फोटो और जो कारनामे थे वे हम सब देख चुके हैं। लेकिन खबर सिर्फ एक है और वो खबर जो दिखाई जा रही है वह है मन की बात। सौ एपिसोड पूरा करने के बाद तमाम अखबार, तमाम टीवी चैनल लमलेट हैं और देखिए किस तरह से मन की बात को प्रायोजित ढंग से आप तक, हम तक पहुंचाने के लिए अनगिनत फोटो फ्रेम्स सामने आ रहे हैं। दोस्तों, हम सब जानते हैं, ये देश और दुनिया जानती है कि सबसे बड़ी खबर क्या है। सबसे बड़ी खबर है महिला पहलवान, उनकी न्याय के लिए लड़ाई और उनके समर्थन में उतरे लोग। लेकिन साथ ही साथ देखिए जो खबर दिखाई दे रही है, जो दिखाई देनी चाहिए, वह है कि ये जो आरोपी है, जो भाजपा सांसद है बृजभूषण शरण सिंह, ये किस बेखौफ अंदाज में प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और वहां जो कहता है वह बहुत बड़ा सवाल या निशान सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के लिए नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश में प्रमुख विपक्षी दल समाजवादी पार्टी के लिए है। वहां पर वह साफ-साफ कहता है, अखिलेश यादव का नाम लेता है हंसता हुआ, मुस्कुराता हुआ, और कहता है कि वे मेरे समर्थन में खड़े हैं और इसका धन्यवाद देता है। आज का कार्यक्रम सबसे बड़े सवाल के साथ कि मोदी जी जवाब दें कि महिलाएं जो बैठी हैं उनके ऊपर जो अत्याचार चल रहा है वह उन्हें क्यों नहीं दिखाई देता, क्योंकि हम सब देख रहे हैं कि कर्नाटक चुनाव में वो बात कर रहे हैं कि इक्यानवे बार कांग्रेस और तमाम लोगों ने उन्हें अपशब्द कहे। मोदी जी, ये महिलाएं भी देश की नागरिक हैं, न्याय मांग रही हैं, इनके खिलाफ जो आपके लोग बोल रहे हैं उन पर भी मुंह खोलिए। और साथ ही साथ अखिलेश यादव जी, आप भी बताएं कि बृजभूषण शरण सिंह को अगर आप समर्थन दे रहे हैं तो क्यों दे रहे हैं? एक यौन आरोपी के साथ समाजवादी पार्टी का नाम जुड़ रहा है। politics क्या है अखिलेश जी, साफ कीजिए। दोस्तों, एक बात बिल्कुल साफ है, महिला पहलवानों ने देश की राजधानी दिल्ली के जंतर मंतर से जो सवाल उठाए हैं, उन सवालों की अनदेखी अब कोई नहीं कर सकता। देश की आन बान शान की हिफाजत करने वाली ये महिला पहलवान, उन्होंने एक बार फिर बताया है कि असली ताकत और हिम्मत क्या होती है। अन्याय के खिलाफ, यौन शोषण के खिलाफ डॉन बाहुबली भाजपा सांसद बृजभूषण शरण को लगातार उन्होंने निशाने पर ले रखा है। किसी भी तरह के दबाव के आगे वे झुकने को तैयार नहीं हैं। 23 तारीख से, जी हां, 23 तारीख से, 23 अप्रैल से वे बैठी हुई हैं, घर बार को छोड़कर सड़कों को उन्होंने घर बनाया है और एक बार बताया है कि भारतीय जनता पार्टी चाहे जितना भी सोच ले, चाहे जितने बड़े पैमाने पर बृजभूषण शरण सिंह के समर्थन में सामने-सामने या परोक्ष ढंग से उसे बचाने की कोशिश करे, ये महिला पहलवान उन्हें छोड़ने वाली नहीं जब तक न्याय ना हो जाए। साफ शब्दों में उन्होंने कहा है कि बिना उनकी गिरफ्तारी के, और यहां ध्यान दीजिए, यह शख्स जो मुस्कुराते हुए, टहलते हुए, हंसते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, इन महिला पहलवानों को एक साजिश का हिस्सा बता रहा है। दरअसल इसे देश के कानून के मुताबिक जेल में होना चाहिए। इनके खिलाफ पॉस्को का मामला है। एक महिला पहलवान नाबालिग हैं जिन्होंने यौन शोषण का आरोप लगाया। अगर यह व्यक्ति भाजपा सांसद ना होता, अगर यह व्यक्ति जिसके बारे में मीडिया में खबरें आ रही हैं, और तो और महिला पहलवानों ने जो लिस्ट लगा रखी है जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, 80 से अधिक मामले हैं, आपराधिक मामले इस शख्स के ऊपर। और तो और यह शख्स कुछ साल पहले खुद ही एक पत्रकार से बात करते हुए बताते हैं कि उन्होंने किस मासूमियत से हत्या की थी। बार बार परिवारवाद का रोना रोने वाली भारतीय जनता पार्टी यह भूल जाती है कि बृजभूषण का बेटा भारतीय कुश्ती महासंघ का उपाध्यक्ष भी है और एक बेटा विधायक है। अब आप देखिए, मीडिया यह माहौल बना रही है कि दरअसल बृजभूषण शरण सिंह का पांच से अधिक उत्तर प्रदेश से वो चुनकर आते हैं, वहां की विधानसभाओं में दबदबा है और अगर इनके खिलाफ कोई कार्रवाई हुई तो बहुत बड़े पैमाने पर भाजपा को नुकसान होगा। शायद यही वजह है, यही कारण है कि यह खुलकर बोलता है सबके सामने, मीडिया के सामने कि अगर मोदी जी कहें तो ये तुरंत इस्तीफा दे देंगे। अब देखिए, मोदी जी कर्नाटक में जो चुनाव प्रचार कर रहे हैं, वहाँ पर तो वो दुहाई दे रहे हैं कि उनको निशाने पे लिया जा रहा है, उनके खिलाफ अपशब्द बोले जा रहे हैं और बाकायदा वे लिस्ट भी देते हैं कि इक्यानवे बार उनके खिलाफ उनको निशाने पर लिया गया। लेकिन मोदी जी, यहाँ तो आपका ही, आपकी पार्टी का एक सांसद जिसके ऊपर देश की महिला पहलवानों ने आरोप लगाया है, एफआईआर दर्ज कराई है, उसके लिए भी सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है, वे खुलकर कह रही हैं कि इसने यौन शोषण किया है। तो मोदी जी, क्या आपको खुद अपनी चुप्पी नहीं तोड़नी चाहिए और इस डॉन, माफिया, बाहुबली सांसद बृजभूषण शरण के खिलाफ कार्रवाई नहीं करनी चाहिए? क्योंकि यह शख्स खुद चुनाव आयोग में जो इसने एफिडेविट दिया है उसमें बताया है कि चार आपराधिक मामले अभी लंबित हैं और तीस आपराधिक मामलों में यह बरी हो चुके हैं। महिला पहलवान लगातार यह साबित कर रही हैं कि चाहे सामने मोदी सरकार का समर्थन प्राप्त यह शख्स हो या पूरा का पूरा प्रचार तंत्र जो लगातार अनर्गल प्रलाप किया जा रहा है, इन महिलाओं को ही एक विलन के तौर पर पेश करने की साजिश हो रही है, वे मजबूती से डटी हुई हैं। और जिस तरह से जंतर मंतर की पुरानी रौनक वापस आ गई है, एक बड़े जन आंदोलन की जमीन तैयार हो रही है और इसका सौजन्य, इसका क्रेडिट जाता है मोदी सरकार को, क्योंकि उन्हें कार्रवाई करनी थी। तीन महीने पहले भी ये महिला पहलवान आए थे और सरकार के आश्वासन पर वापस चले गए थे, लेकिन इस बार उन्हें लग रहा है कि यह सरकार उनकी सुन नहीं रही और महिला पहलवानों के पक्ष में जिस तरह से तमाम राजनीतिक दल आए हैं, कुछ राजनीतिक दल जिसमें समाजवादी पार्टी को अपना स्टैंड साफ करना बाकी है, लेकिन बड़े पैमाने पर सिविल सोसाइटी आई है, किसान संगठन आए हैं, सबने समर्थन दिया है। उससे एक बात साफ है कि यह एक बड़े जन आंदोलन की दिशा में बढ़ रहा है और शायद मोदी सरकार के लिए मुश्किल होगी, क्योंकि यहाँ पर यह भी ध्यान दीजिए कि इसी गली में जहाँ जंतर मंतर गली है, इसके एक कोने पर बृजभूषण का सरकारी घर भी है। कर्नाटक में चुनाव हो रहे हैं और चुनाव के लिए दोनों ही राजनीतिक दल, खास तौर से कांग्रेस और भाजपा के बीच घमासान मचा हुआ है। और यहाँ पर आप देखिए कि जो प्रधानमंत्री महिला पहलवानों की दुख और समस्या की बात नहीं करते, वे बात करते हैं कि उन्हें कितनी गाली मिली, जिसका अभी हमने जिक्र किया। इसका बहुत ही करारा जवाब दिया कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने। उन्होंने बहुत साफ-साफ कहा कि मोदी जी, बाकी लोगों के दुख दर्द की भी एक लिस्ट बना लीजिए। आप सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में ही क्यों रोना रोते रहते हैं?
मैंने पहला ऐसा प्रधानमंत्री देखा है बहनों और भाइयों, पहला देखा है
ನಾ-
जो आपके सामने आकर रोता है कि मुझे गाली लग रही है, मुझे गाली दे रहे हैं।
ನಾನು ಮೊದಲು.
आपके दुख सुनने के बजाय अपना दुखड़ा आपको सुनाते हैं। और किसी ने उनके ऑफिस में बैठकर एक लिस्ट बनाई है। अरे आपके दुखों की लिस्ट नहीं है वो, वो आपकी समस्याओं की लिस्ट नहीं है। वो ये लिस्ट नहीं है कि किसानों की क्या समस्या है, हमें क्या करना है। वो ये लिस्ट है कि मोदी जी को कितनी बार किसने गाली दी है।
अब आप देखिए भारतीय राजनीति में बाहुबलियों, गैंगस्टर्स, बलात्कारियों, गुंडों का कितना दबदबा है। इसका एक नज़ारा कर्नाटक चुनाव में भी दिखाई दे रहा है। एक के बाद एक गुंडे, हिस्ट्री शीटर, उनके साथ मोदी जी की और मोदी जी की पूरी टीम की फोटो सामने आ रही है। इस शख्स को देखिए, इसका नाम है साइलेंट सुनील। यह बेंगलुरु में तेजस्वी सूर्या के साथ प्रचार करते हुए दिखाई देते हैं, भाजपा के दूसरे सांसद के साथ भी प्रचार करते दिखाई देते हैं। और आपराधिक मामले इनके ऊपर इतने ज्यादा थे जिसे निश्चित तौर पर दबाव के तहत रातों रात वापस ले लिया गया। और हैरानी की बात देखिए कि यह जो हिस्ट्री शीटर हैं, इन्हें भाजपा ने टिकट नहीं दिया। इस पर इनके जो फॉलोअर्स हैं, इनको मानने वाले लोग हैं, वह भाजपा कार्यालय के सामने ही प्रदर्शन कर रहे थे। और अब आप देखिए यह तस्वीर, यह तस्वीर है गैंगस्टर रवि की। बलात्कार, हत्या, तमाम तरह के आरोप इनके ऊपर लगे हुए हैं और इनकी तस्वीर मोदी जी के साथ दिखाई देती है और बहुत करीब फ्रेम में दिखाई देती है। सिर्फ इतना ही नहीं, इन दो लोगों को तो टिकट नहीं मिला, लेकिन तीसरे हिस्ट्री शीटर जो राउडी बोलते हैं, गुंडा बोलते हैं, मणिकंठा राठौर को टिकट दिया भाजपा ने। दोस्तों, एक बहुत अहम सवाल, सवाल बृजभूषण शरण सिंह का तो है ही कि उन्हें भारतीय जनता पार्टी, मोदी सरकार, खुद मोदी जी क्यों बचा रहे हैं, लेकिन सवाल इससे बड़ा है। जिन तमाम हिस्ट्री शीटर्स की हमने बात की, कुछ के चेहरे आपको दिखाए, और यह ठग संजय शेरपुरिया जो लगातार ठगता रहा लोगों को, यहां तक कि इसने कहा कि जम्मू कश्मीर के जो राज्यपाल हैं उनको इसने लोन दिया है।
किरण पटेल, ये सारे के सारे लोग आखिर क्यों भाजपा से अपना रिश्ता उजागर करते हैं, फोटो पब्लिक डोमेन में रखते हैं? वजह क्या है? क्या इस पर कभी मोदी जी की मन की बात हमें और आपको सुनाई देगी? और दोस्तों, अंत में एक बहुत सीधा सवाल आपके साथ कि एक तरफ जहाँ राजनीति में ये तमाम आरोपी, बलात्कारी और गुंडों का बोलबाला हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ जो नफरत फैलाई जा रही है उसका इलाज क्या होगा? क्योंकि एक तरफ हमें दिखाई देता है कि कर्नाटक में खुलकर भाजपा नेता कहते हैं कि उन्हें मुसलमानों के वोट चाहिए नहीं, वहीं देश की राजधानी दिल्ली में सौ साल पुरानी नन्हे मियां चिश्ती की जो मज़ार है, मंडी हाउस पर जो मज़ार है, उसे रातों रात हटा दिया जाता है, गिरा दिया जाता है और वहां मुसलमान जो उसके केयरटेकर हैं सिर्फ एक सवाल पूछते हैं कि हम इसी देश के बाशिंदे हैं, हमसे क्यों बदला लिया जा रहा है? शायद महिला पहलवान भी यही सवाल पूछ रही हैं कि वे इस देश की बेटी हैं, इस देश की नागरिक हैं, उन्हें न्याय क्यों नहीं मिल रहा? देखिए, न्याय के रखवाले ही जो संसद में बैठे हैं वो खुलेआम न्याय को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। शुक्रिया।